नमस्ते दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है सभी कुशल मंगल से होंगे। जीवन चलने का नाम, चलते रहो सुबह और शाम। तो आगे बढ़ते हैं। हम आपके लिए रोजाना मनोरंजक वीडियो लाते हैं और मुझे आशा है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। आज हम बात करेंगे लेडी सुपरस्टार सकीना की। सकीना यानी अपनी ameesha patel, जिसकी फिल्म gadar ने बॉक्स ऑफिस के सभी रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं और जल्द हाई 500 करोड़ के क्लब में शामिल हो जाएगी। बॉलीवुड में सफलता कभी टिकाऊ नहीं होती। यहाँ सफलता का पैमाना सिर्फ मेहनत पर टिका होता है। अगर आपकी पहली फिल्म सुपर डुपर हिट है तो इसका मतलब यह नहीं है कि आपकी बाकी फिल्में भी वही कमाल करेंगी। अक्सर बॉलीवुड की चकाचौंध में ऐसे सितारे देखने को मिल ही जाते हैं जिनकी शुरुआत तो सुपरहिट तरीके से होती है, पर वह इस सफलता को अधिक समय तक जारी नहीं रख पाते। ऐसे ही सितारों में से एक है ameesha patel. और हाँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध करती हूँ कि यदि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरी नई वीडियो की जानकारी आप लोगों को मिल सके। तो बढ़ते हैं आगे। बहुचर्चित और सुपरहिट फिल्म gadar 2 की वजह से हर तरफ सुर्खियां बटोरने वाली बॉलीवुड एक्ट्रेसेस एक वक्त पर सिनेमा जगत की टॉप एक्ट्रेसेस की लिस्ट में शामिल होती थी। फिर अचानक से कई सारी फ्लॉप फिल्में देने के बाद ameesha patel का करियर खत्म सा हो गया और अमीषा लाइमलाइट से दूर चली गई। लेकिन वर्तमान समय में अमीषा के डूबते करियर को सनी देओल की फिल्म gadar 2 का सहारा मिला और अभिनेत्री फिर से सिनेमा जगत में शानदार वापसी कर पाई। तो आज हम आपको अमीषा के बारे में बताएंगे कुछ रोचक बातें जिनको उनके फैंस जानना चाहते हैं। ameesha patel का जन्म एक गुजराती परिवार में हुआ था। 9 जून 1976 को मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में जन्मी ameesha patel के पिता अमित पटेल मुंबई के मशहूर व्यवसायी हैं। वह प्रसिद्ध वकील राजनीतिज्ञ रजनी पटेल की पोती हैं, जो मुंबई में कांग्रेस पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष थे। जब वह 5 साल की थी तो उन्होंने भरतनाट्यम सीखना शुरू किया। अमेरिका में स्नातक स्तर की पढ़ाई पूरी करने के बाद भारत लौटने के बाद ameesha patel सत्यदेव दुबे के थिएटर समूह में शामिल हो गई और नाटक इत्यादि में अभिनय करना शुरू कर दिया। उन्होंने उर्दू भाषा में नीलम नाटक में अभिनय किया। उन्होंने विभिन्न प्रसिद्ध भारतीय ब्रांडों जैसे कि Bajaj, Fair and Lovely, Cadbury's, Lux इत्यादि के लिए मॉडलिंग की। अगर हम ameesha patel के करियर को लेकर बात करें तो अभिनेत्री ने अपनी पहली फिल्म कहो ना प्यार है से बॉलीवुड में धूम मचा दी। उनके अभिनय को भारत ही नहीं विदेशों में भी सराहा गया। इसके बाद दूसरी फिल्म gadar आई तो वह भी बॉलीवुड की all time blockbuster film Gadar एक प्रेम कथा ने सफलता के सारे रिकॉर्ड ही तोड़ दिए।
फिल्म gadar के लिए उन्हें फिल्मफेयर स्पेशल परफॉर्मेंस सम्मानित किया गया। हालांकि एक सच यह भी है कि gadar की सफलता के बाद उनकी झोली में असफल फिल्में अधिक आ गई। हमराज में उनकी भूमिका ने दर्शकों पर कुछ हद तक अपना प्रभाव जरूर छोड़ा, लेकिन उसके बाद वे कुछ खास नहीं कर पाईं। ऋतिक रोशन के साथ उनकी जोड़ी दूसरी बार आप मुझे अच्छे लगने लगे में आई जरूर, लेकिन इस बार कहो ना प्यार है जैसा जादू नहीं चल पाया। दो शानदार फिल्मों के बाद ameesha patel को एक के बाद एक कई फिल्मों के ऑफर मिले और लगातार उनकी फिल्में रिलीज होती रही, लेकिन किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। एक दो नहीं बल्कि लगातार 20 फिल्में फ्लॉप और डिजास्टर साबित हुई। उनकी फ्लॉप फिल्मों में क्रांति, आप मुझे अच्छे लगने लगे, यह है जलवा, परवाना, वादा, मंगल पांडे राइजिंग, थोड़ा प्यार थोड़ा मैजिक जैसी फिल्में शामिल हैं। फिल्मों के फ्लॉप होने के बाद ameesha patel लाइमलाइट से दूर चली गई और फिर उनको फिल्मों में काम मिलना भी बंद हो गया। पारिवारिक कलह और विक्रम भट्ट के साथ नजदीकियों ने अमीषा का करियर चौपट कर दिया। सिनेमा जगत से दूरियां बना चुकी ameesha patel की किस्मत एक दिन अचानक बदल गई जब उनको gadar 2 का ऑफर आया। gadar 2 फीट फिल्म रिलीज हो चुकी है और एक बार फिर सिनेमाघरों में धूम मचा रही है। इस फिल्म ने न सिर्फ सनी देओल बल्कि ameesha patel को भी एक नए मुकाम पर पहुंचाने की तैयारी कर ली है। रॉन्डेवू विद सिमी गरेवाल नाम के चैट शो पटेल ने कहा था कि उनका एक बॉयफ्रेंड था जिसे वो इंडस्ट्री में आने से पहले मिली थी। वो बॉलीवुड इंडस्ट्री एक्ट्रेस उससे शादी भी करने वाली थी। यही नहीं, एक्ट्रेस के परिवार वालों को भी वो लड़का पसंद था, लेकिन उनकी शादी उससे नहीं हो सकी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो ameesha patel का करियर उनके फिल्ममेकर विक्रम भट्ट के साथ चर्चित अफेयर के कारण चौपट हुआ था। अभी फिर से ameesha patel ने gadar 2 के साथ शानदार वापसी कर ली है और फिल्म सिनेमा घरों में धमाल मचा रही रहाई। तो देखते हैं आने वाले समय में ameesha patel की कौन कौन सी शानदार movies देखने को मिलती है। उम्मीद करती हूँ आपको जानकारी से भरा यह वीडियो पसंद आएगा। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। यदि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे कर ले। टाटा बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।